की बड़ी खबर के साथ बड़ी खबर, अहम जानकारी आ रही है इस वक्त के सामने। बड़ा अपडेट आपको बता दें, operation lotus पर vikramaditya singh का बड़ा दावा सामने आया है। जी हां, प्रदेश में नहीं हो सकता operation lotus, ऐसा उन्होंने कहा है। वहीं उन्होंने कहा कि हमारे पास बीजेपी से पंद्रह विधायक ज्यादा हैं। नेता प्रतिपक्ष बनने के बाद बदले जयराम, वहीं प्रदेश हित में सुझाव दे जयराम। तो विक्रमादित्य बेबुनियादे बातें करना छोड़ें जयराम ठाकुर, ऐसा उन्होंने कहा कि वही एस पी यू बंद नहीं करेगी सरकार। तो इस तरह का दावा करते हुए नजर आए हैं vikramaditya singh और उन्होंने कहा है कि operation lotus प्रदेश में नहीं चल पाएगा। वहीं एस पी यू बंद नहीं करेगी सरकार, हमारे पास बीजेपी से पंद्रह विधायक ज्यादा। वहीं नेता प्रतिपक्ष बनने के बाद बदल गए हैं जयराम, प्रदेश हित में सुझाव दे जयराम, ऐसा उन्होंने कहा है। वहीं बेबुनियादी बातें करना छोड़ दें जयराम ठाकुर।
मंत्री जी ने विधानसभा में भी इस बात को कहा है कि हमारा ऐसा कोई विचार किसी भी विश्वविद्यालय को बंद करने का नहीं है। और ये पहले भी वैसे जब रूसा के बाद ख़त्म हुआ तो क्लस्टर यूनिवर्सिटीज़ हमारे समय में शुरू हुई है, वो तो बाद में उसको उसको अपग्रेड करके जो है एक विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया। ये अच्छी बात है। मंडी में जो है वो आपका यहाँ पे सरदार पटेल यूनिवर्सिटी बनी है, उसका रखरखाव, उसकी क्वालिटी एजुकेशन इम्पार्ट करे, ये हमारा दायित्व है। मगर उसमें अगर इस तरीके की अगर कोई अनियमितताएं पाई जाती है या उस तरीके की कोई रिपोर्ट्स आ रही है तो ये भी सरकार की मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसके ऊपर इंक्वायरी हो। बट ये किसी भी राजनीतिक प्रतिशोध से या किसी उससे नहीं है। ये तो अगर प्रदेश के युवाओं के भविष्य के साथ कोई खिलवाड़ नहीं होना चाहिए, उस नज़रिए से ये बात कही गई है। ये यूनिवर्सिटी बंद नहीं होगी, ये मैं मुख्यमंत्री जी के बिहाफ पर ये बात बड़े इसको बड़े साफ शब्दों में आपको कह सकता हूँ। मगर ये ज़रूर है कि अगर इसमें कुछ अनियमितताएं पाई जाती है तो इंक्वायरी ज़रूर होगी और उसमें जो भी कमियां हैं, whoever the concerned people are, उसके उनके ऊपर एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन जो है वो होना चाहिए, उसके हम हक में हैं। अगर है, नहीं है तो अच्छी बात है।
तो बेबुनियादी बातें करना छोड़े जयराम ठाकुर, ऐसा vikramaditya singh ने बयान दिया है। वहीं एस पी यू बंद नहीं करेगी सरकार। operation lotus पर vikramaditya singh का बड़ा दावा ये सामने आया है और उन्होंने कहा कि प्रदेश में नहीं हो सकता operation lotus. तुम्हारे पास बीजेपी से पंद्रह विधायक ज्यादा हैं। वहीं ये तमाम बातें vikramaditya singh ने कही। राजनीतिक समीकरणों को साधने की कोशिश की गई है, वहीं दूसरी पार्टी के विधायकों को प्रलोभन भी बीजेपी की ओर करने की कोशिश है। वहीं विधायकों को इस्तीफा देने के लिए प्रभावित भी किया गया।
तो operation lotus क्या है, ये तमाम बातें हम आपको बता रहे हैं। वहीं उन्होंने कहा कि राजनीति समीकरणों को साधने की कोशिश है, वहीं दूसरी पार्टी के विधायकों को प्रलोभन देने का काम है। बीजेपी की ओर करने की कोशिश operation lotus के तहत की गई है और विधायकों को इस्तीफा देने के लिए प्रभावित भी किया गया है। तो विस की संख्या का समीकरण बदलता है और राजनीतिक समीकरणों को साधने की ये कोशिश है। तो ये भी हमने आपको बताया कि operation lotus क्या है। और इस बीच vikramaditya singh का बड़ा बयान, बड़ा दावा सामने आया कि प्रदेश में operation lotus नहीं चल सकता है, वहीं हमारे पास बीजेपी से ज्यादा विधायक हैं। तो उन्होंने कहा कि हमारे पास बीजेपी से पंद्रह विधायक ज्यादा हैं और नेता प्रतिपक्ष बनने के बाद जयराम ठाकुर बदल चुके हैं। वहीं प्रदेश हित में उन्होंने जयराम ठाकुर से सुझाव भी मांगे और उन्होंने कहा कि सुझाव दे सकते हैं और बेबुनियादी बातें करना जयराम ठाकुर छोड़ दें। तो vikramaditya singh का ये बयान सामने आया है, बड़ा दावा सामने आया है कि प्रदेश में operation lotus नहीं चल सकता और हमारे पास विधायक ज्यादा हैं।